थोई टाइम पहले में विपास एक लड़की की स्टोरी आई थी इंस्टे ग्राम पर उस लड़की ने जो अपनी कहानी बताई ना उसको सुनने के बाद मैं भी सोचने लगा कि सही में आमें प्यार करना चाहिए क्या सही मैं एक इंसान के साथ रिलेशयम में जाना चाहिए च अभी-कभी बहुत ज़्यादा उल्टा सीज़ पोलता था फिर भी वो लड़की उसके रिलेशन में दी काफी खुश थी लड़का गुस्य में कुछ जादा भी कह देता तो भी लड़की उससे कुछ नहीं कहते थी बिकॉस लड़की उससे ज़्यादा प्यार करती थी लड़की के लिए वो लड़का सब कुछ था उसकी पूरी लाइफ था उसकी पूरी जिंदगी था लड़की ने शादी के विस अपने देख लिए लड़की न अपनी फैमिली को ही मना लिया एक दिन लड़की ने अपनी खुश थी उसके रिलेशंचिप में लड़की को लगने लगाता कि उसकी ड्रेम लाइफ आखिरकार पूरी होने वाली है बड़ जब लड़की ने लड़की को बताया कि मैंने अपने घर पे सब को माना लिया है शादी के लिए सब रह डी है बड़ लड़का तब मुगर गया लड़के ने का कि मेरी सिच्वेशन अभी ऐसी चल ली है मेरी कुछ प्रॉब्लम्स है मैं अभी तुमाई फैमिली से नहीं मिल सकता लड़का हर बार एक नया भाना करता और उसकी फैमिली से नहीं मिलता लड़की वो लगने लगा कि आके प्रॉब्लम क्या है लड़की उस बाद में लड़की को पता चला कि वो लड़का उसको चीट कर रहा था वो भी अभी से नहीं, चास सालों से चीट कर रहा था जब ये बात लड़की को पता चली न, वो बुरी तरह से टूट गई बुरी तरह से हर एक इनसान का ब्रेकब होता है हर एक इनसान मूवववन का जाता है पर कभी कभी कोई इनसान मूववन नहीं कर पाता यह लड़की उनी में से थी जो उस लड़की से इतना ज़्यादा प्यार करती थी उसके लिए move on करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था बहुत ज़्यादा लड़की पूरे दो साल तक डिप्रेशन में रही उसका एलाज तक चला उसकी दवाईयां तक चली पूरे दो साल वो डिप्रेशन में रही पूरे दो साल वो लड़की depression में रही और जब उसने मुझे अपनी Instagram पे story बताई तब उसने उसमें ये भी mention किया कि अभी भी वो किसी पे पूरी तरह से भरोसा ने कर पाती है किसी पे पूरी तरह से trust ने कर पाती है वो ऐसा क्या करे जो किसी पे trust कर पाए क्योंकि आज भी वो किसी पे भरोसा ने कर पाती है ये story सुनने के बाद आपको क्या लग रहा है कि हमें प्यार करना चाहिए या जब मैंने story सुनी सच में थोड़े time के लिए न मुझे प्यासे सच में नफरत होने लगी थी क्या गलती प्यार की है नहीं गलती उस इनसान की है जिससे वो टकराई गलती बस इतनी है कि वो गलत इनसान के साथ रिलेशन में आ गई अक्सर जब हम गलत इनसान के साथ टकराते हैं गलत इनसान के साथ रिलेशन में आ जाते हैं तो हमारी पूरी जिन्दगी खराब होने लगती है अगर सही टेम पे हम खुद को संभाल ले, move on कर ले तो तो ठीक है बड़ काफी लोग खुद को नहीं संभाल पाते, move on नहीं कर पाते तो उनकी जिन्दगी परवाद होने लगती है तुम्हारा एक गलत फैसला, किसी गलत इंसान से टकराना किसी गलत इंसान के रिलेशन में आना तुम्हारा प्यार पर से पूरा बरोसा उठा देता है और तुम डिप्रेशन में चले आते हो, पता नहीं क्या-क्या करने के लिए तियार हो जाते हो खुद को बिलेम करते हैं कहीं मेरी तो गलती नहीं है, मुझे में तो कोई कमी नहीं है प्यार में गलती है, प्यार ऐसा है, प्यार वैसा है बट एक्चुली गलती है का होती है कि तुम्हें गलत इंसान के सार रिलेशन्चिप में थे वो लड़की जैसे तैसे करके अब move on करने कोशित कर रही है सब कुछ भूलने कोशित कर रही है बट आज भी overthinking उसकी बारवा यादे आना वो सारी चीजे उसके सामने है इतना सारा time इतने सारे साल उसने अपनी जिन्दी के बरवात कर दी है दो साल depression में रहना छोटी बात नहीं है और depression तुम्हें लगता है सरफ depression आज कल जैसे ही यूद बोलती है मुझे बहुत depression है sad story लगा रही है sad post कर रही है वो depression नहीं होता है जिस दिन तुम actual में इसको feel करोगे न तो पता चलेगा कितनी बहेंकर बीमारी है ये बी एक और लड़की ने दो साथ डिपरेशन में रही है तो यार अगर कोई बी लड़का यह वीडियो देख रहा है जो किसी और के साथ बहुत रिलेशनजिप में है क्ब Using अब पता चलेगी उसके लिह मूघ ह철 वीडियो में के ताहूं तुम कई से का तुम कुछ किसी का भरोशन मत तोड़ो Χर्ण वाला किसी कोके वाला वहाँ रो सां off निकठता है उस इनसान का प्यारे से बरोजा होच जाता है और जब वो अपनी स्टोरी दूसरों सुनाता है ना तब दूसरों के दिल में भी यार के लिए नफरत आने लगती है अच की वीडियों यहीं भी खतम करता हूँ I hope तो आपको इस वीडियो में से कुछ सीखने को मिलाओ अगर आप किसी कर रिलेशन्शिप में आ रहे हो तो काफी सोच समझ के रिलेशन्शिप में जाना काफी सोचना काफी समझना वो इनसान तुमारे लाइक है या नहीं वो इनसान ठीक है या नहीं अगर तुम रिलेशन में चले गए और उसने तुमें चीट कर दिया तो या तुमारे लिए मूव ओन करना उन सब चीजों से निकलना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा और इसमें तुमारा बहुत ज्यादा टाइम भी बरवाद होगा जिंदगी बहुत कीमती होती है ज कोशित करो अपनी फैमिली का सपोर्ट लो दोस्तों से बात करो बट अकेली मत रहो ओवर थिंकिंग करते मत रहो वह नहीं हो सकता है तुम भी डेपरेशन में चले आओ यह डेपरेशन कोई हसी मजाग नहीं होता इसको बहुत ही सीरियसली लो प्लीज अपना ध्यान लगो म मिलते नेक्स वीडियो में अलविदा लव्यों